इसके शिकायत बकायदा कंगना रनाओत ने दर्द भी कराई है और चियाएफ कर्मी को फिलाल पूस्ताज के लिए दिदेन किया गया है चंडिगर एयरपोर्ट पर देखिया और वो तस्वीरे कुछ तस्वीरे भी सामने आई है इससे पहले जो जानकारी मिली थी कंगना रना विवाद के बाद दिल्ली पहुच चुकी है कंगना ये जानकारी भी मिल रही है दरसल बीजेबी की बैटक्ट में वो शामिल होने के दिल्ली आ रही थी जिसकी विलिए वो मंडी से चंडिगर एयरपोर्ट पहुची थी लेकिन वहाँ पर ये घटना क्रम पेश आया और द थपड़ वारा दरसल बताया जा रहा है कि किसानों के खलाफ कंगना रानाओ के जिस तरह के बायान सामने आया थे उससे वो सियासेफ करमचारी आहत थी और उसी का ही नाराजगी में उसने उसी की नाराजगी की वज़ा से उसने ऐसा किया है तो किसानों के खलाफ बोले पर सियासेफ करमचारी ने कंगना रानाओ पर धपर जड़ दिया कमांडेंट के कमरे में फिलहाल सियासेफ करमचारी को बिठाया गया है उससे उस्ताच हो रही है चंडीगड एयरपोर्ट पर ये पूरा घटना करम पेश आया और ये न्यूज लेकिन वहाँ पर हल्चल वाली इस्तिती जरूर दिख रही है वहाँ पर कुछ कौतुहल भरी इस्तिती दिखाई दे रही है लेकिन वहाँ चंडीगड एयरपोर्ट पर इस घटना के बारे में कंगना रनाओत ने खुद जाकर इसके शिकायत दर्च कराई और सायोगी अंकुष बाजन इस खबर पर हमारे साथ हमारे सायोगी जुड़ रहे हैं अंकुष जानकारी दीजिए आप कुछ इस पर छो पाया है क्या वहाँ से क्या जानकारी मिल रही है क्या हुआ था बेकुल कंगना रनाओत आज मंडी से दिल्ली के लिए रवाना हो रही थी तो उसी दोरान जब वो एरफोल पर पहुंची और वहाँ पर अपना मुबाइल रखा है और वहां सलाशी उसकी लीजा रही थी तो उसी दोरान एक सियाया सब जो कर्मी है उन्होंने अचानक से ज इसी से जो बदला में ले रही है तो इसके बाद जो है सामने आई है इसके बाद कंगना रनाओत और उनके जो साथी से उनकी और से भी जो है उस महिला के उपर हाथ हाला के उठाया गया नेकिन वो पीछे हो गई तो उसके बाद मामला काफी तूल पकड़ता रहा है इसके इस महिला जो अधिकारी है इसको तुरंत जो है हिरासत में लेकर इसे कमांडिंग ओफिसर के कमरे में बठाया गे जहांसे इससे पूस्ता की जा रही है जो अब विसारा की स्वाइट से दिल्ली रवाना होगी है और हाला कि अब दिल्ली भी पहुँच चुकी है तो इस सारी जो घटना करम है तो गया है तकरीबन साड़े तीन बज़े के आसपस का है जब परड़ना रणावा पे एरपोट पॉर्ट पॉर्टी थी और वहाँ से दिल्ली के लिए रवाना होने वाली थी ज़रा जानकारी दीजे कि क्या इस पूरे घटना की कुछ तस्वीरे साफ तोर पर सामने आई है क्या कुछ वीडियो सामने आए हैं लेकिन उसमें कुछ ऐसा साफ दिखाई नहीं दे रहा लेकिन वहाँ पर CCTV कैमरे भी लगे हुए है कुछ इस तरह के तस्वीरे कैक्चर लेकिन वह एरपोर्ट ऑथरिटी के पास और वह भी वीडियो जो है वो सर्जिंग नहीं की गई है अला कि यह जो वीडियो जो अभी जो चल रही है यह किसी जो वहां पर कोई और जो कर्भी था या जो वहां पर यात्री था उसकी दौरा इस वीडियो को बनाया गया जिसम एक तफिर ये भी सामने आ रही है जो उनके साहर यात्री से जो उनके साहर यात्रा कर रहे हैं तो उनकी और से भी जो है वो हाथ उठाने की कोशिश की गई है वो एक और कर्भी के अपर लेकिन उसका बचा हुए लेकिन अभी जो पुली से इस पारे में क्या कदम उठा की दिखना होगा हाला कि इस CSF करमचारी के बारे में क्या जानकारी जरा बताएं एंकोश की वहाँ पर ये कबसे तैनाग थी कबसे एड्यूटी कर रही है एरपोर्ट सेक्यूरिटी में कबसे वहाँ पर लगी हुई है इसका बैग्राउंड क्या है उसके मांसे किस निती के बार कि जो बताया जा रहा है कगना रौत यहाँ दो प महिला किसानों के विरोज में जब पहला किसान ङुओ में दिली में हुए थी तो उसमें जब महिला किसान जहां पुँची थी उनके बारे में कंगना रौत नह सेar कि वाद माई गरें श जोकра काफी गरमाया खा उसी बियानबाजी से जो यह महिला करमचारी काफी आहती ओजぎ हंवे आप से बद्रब्रण बहुनाइं पंजाब पूलिस तेनाज रहती है उनकी और से सीनर पूलिस अजिकारी को तुरंट इसके सूचना दे गई और सीनर अजिकारी एरपोर्ट पर बहुत चुक्र वहाँ पर उसके जो पूस्ताच की जा रही है कहा जाना की कंगना की तरफ से शिकायत दर्ज कराई है क्या पूरी एफ आई यार दर्ज हो गई है कि इन धाराओं के तहट ये मामला दर्ज किया गया और उस कर्मचारी के खलाफ क्या कारवाई हो रही है ऑला कि अबी कोई मामला जो दर्ज करने की बाद सकूर में ही पूस्त के जा रही है और उसके वाद फॉस्ताच की जा रही है और उसके बाद साफ औपाइगा कि पंजाब पूस्ति किहा आफ़ी आ ये अशेल लिया जाता है की बार सामने आई है हाला कि कंगना अब दिली पहुंच चुती है और दिली पहुंचने के बार जो ग्रह मंतरी की सिर्फ मिल सकती है हाला कि अभी जो सर्कार की भंगूगी है जैसे अब नहीं बनती है तो उसको लेकर ही कर जो मीटिंग बढ़ाए गए वहाँ पर भी के बार भी मामला काफी तूल पकड़ाता है और एक बार सिर्फ है यह जो मामला काफी तूल पकड़ता हो नजरारा है लेकिन अंकुछ वैसे देखे कंगना रनाओत अकसर इस तरह की सुर्खियों में रहती है कई बार विबादों का भी उन्हें सामना करना पड़ता है कई कि तरह के बयानों और कई तरह के घटनाओं के वज़ा से वो सुर्खियों में और विबादों में रही है लेकिन यहां पर तो कहीं कैसे कंगना के दरफ से कोई रियक्शन नहीं हुआ था सियासफ करमचारी ने पहले ही इनके किसी पुराने बयान को लेकर के इस तरीके से र से रिटमेंट आया कै क्योंकि हम देख रहे हैं वारी सुरक्षा में वो जा तो रही है लेकिन वहां पर कुछ भी रही है